हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का आज की इस कक्षा में स्वागत है। आज जो हमारा टॉपिक होगा वो वायुमंडल पर होगा, क्योंकि वायुमंडल से हमेशा सवाल देखने को मिलते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वायुमंडल। देखिए, वायुमंडल की अगर हम बात करें तो आप सभी को पता है कि हमारा जो पृथ्वी है वो वायु की परतों से ढका हुआ है, घिरा हुआ है, जिसे हम क्या कहते हैं, वायुमंडल कहते हैं। अब देखिए यहाँ पर देखिए, सिंपली अगर हम डेफिनेशन की बात करें तो किसी भी ग्रह के चारों ओर गैसों का जो आवरण होता है, जो परत होता है, उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम वायुमंडल कहते हैं। तो ये ऑल ओवर किसका परिभाषा हो गया, ये आपके वायुमंडल का परिभाषा हो गया, आपके एटमोस्फेयर का परिभाषा हो गया। चलिए आगे बढ़ेंगे। अगर हम पृथ्वी के वायुमंडल की बात करें तो इसे ध्यान दीजिएगा। आप देखिए यहीं से आपके ना सवाल देखने को मिलते हैं। कभी-कभी क्या होता है, वायुमंडल में जो आपको परत दिखाई देंगे, जैसे आपका समताप मंडल, झोप मंडल, तो वहां से अक्सर सवाल देखने को मिलते हैं। तो पढ़ते चलेंगे और नोट्स भी बनाते चलेंगे। अगर हम बात करें तो पृथ्वी के चारों ओर गैसों का आवरण क्या कहलाता है, पृथ्वी का वायुमंडल कहलाता है। चूंकि हम पृथ्वी में रहते हैं तो पृथ्वी की बात करेंगे। वायुमंडल जो है वो 10 किलोमीटर तक फैला हुआ है, ठीक है। वायुमंडल को तापमान तथा अन्य घटकों के हिसाब से 5 परतों में बांटा गया है। कौन-कौन से वो 5 परत है समझेंगे यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर आपके 5 परत है, आप देख सकते हैं 1, 2, 3, 4, 5। हमारा जो कह सकते हैं मुख्य बिंदु है ये इन्हीं पर आधारित है। जो वायुमंडल की जो 5 परतें हैं इसे ही आज हम समझेंगे, क्योंकि एग्जाम में अक्सर यहीं से सवाल पूछा जाता है। ऐसा नहीं है कि वायुमंडल का डायरेक्ट सवाल कर दे, ऐसा नहीं है, थोड़ा सा डेप्थ में जाकर यहां से डायरेक्ट सवाल किया जाता है। तो ट्रोपोस्फियर, स्ट्रेटोस्फियर, मेसोस्फीयर, आपका थर्मोस्फीयर, एक्सोस्फीयर, तो ये सारे क्या है आपके, अ, वायुमंडल की परतें हैं। और आप देखेंगे स्ट्रेटोस्फीयर जिसे हम समताप मंडल कहते हैं, इसमें ही ओजोन लेयर पाया जाता है। क्या होता है ओजोन लेयर, इसे भी हम समझने का प्रयास करेंगे। अगर एक हम सिंपल, अ, इंफॉर्मेशन की बात करें ओजोन लेयर की, तो आप सभी को पता है कि ओजोन लेयर क्या करता है, सूर्य की जो हानिकारक पराबैंगनी किरण होती है जो त्वचा को क्या करती है, नुकसान पहुंचाती है, उसी से ये हमारा क्या करता है, बचाव करता है, जिसे हम ओजोन लेयर कहते हैं। ओजोन हमारा एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसीलिए एक अलग से कक्षा में हम ओजोन को बहुत अच्छे से समझेंगे। आज हम वायुमंडल की परतों को देखेंगे। चलिए एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है आपके लिए। वायुमंडल की ऊपरी परत के अध्ययन को क्या कहते हैं, तो वायु विज्ञान कहते हैं, एट्रोलॉजी कहते हैं। वायुमंडल की निचली परत के अध्ययन को ऋतु विज्ञान या मेट्रोलॉजी कहते हैं। यहाँ पर आपका लॉजी गायब है तो मेट्रोलॉजी कहते हैं। चलिए हाँ, और कहीं कहीं पर आपका इसको मेट्रोलॉजी भी कहते हैं। तो इनको दोनों को ना ध्यान में रखिएगा। एक तो आपका ऊपरी परत के अध्ययन को क्या कहते हैं, अगर वायुमंडल का आप ऊपरी परत का अध्ययन कर रहे हैं तो उसको क्या कहते हैं, और निचली परत का अध्ययन कर रहे हैं तो उसको क्या कहते हैं। तो ये अभी जो कुछ एग्जाम हुए हैं ना उसमें पूछा गया है, आपके टीचिंग से रिलेटेड एग्जाम में तो नहीं आया है, लेकिन आपका जो अलग एग्जाम होता है, जैसे हम मान सकते हैं कोई बैंकिंग का एग्जाम हो रहा है, ठीक है, या आपके किसी व्यापम का एग्जाम हो रहा है, तो वहां पर देखने को मिला है। वायुमंडल में पाई जाने वाली महत्वपूर्ण गैसें, तो वायुमंडल में मुख्य रूप से आपके नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, जल वाष्प, argon, neon, hydrogen, helium, ozone, xenon आदि ये सब क्या है, गैस पाए जाते हैं। अगर हम बात करें सबसे अधिक मात्रा में, तो सबसे अधिक मात्रा में नाइट्रोजन गैस पाया जाता है। कितना पाया जाता है, तो ये आपका 78.8% पाया जाता है। तो इस चीज को ध्यान रखेंगे। अब तो ये बहुत कॉमन क्वेश्चन हो गया है कि वायुमंडल में पाए जाने वाली सबसे ज्यादा मात्रा वाली गैस कौन सी है, तो वो नाइट्रोजन है। अक्सर सवाल में पूछा जाता था, लेकिन अभी थोड़ा सा क्या कर रहा है, ये सवाल को नहीं किया जा रहा है क्योंकि ये बहुत ज्यादा बेसिक हो जा रहा है, तब भी से आपको ये पता होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ेंगे, इन सभी का परसेंटेज याद रखेंगे। ऑक्सीजन 20.95%, 0.93%, अगर हम कार्बन डाइऑक्साइड की बात करें तो 0.03% और hydrogen, helium, ozone, neon, xenon और ऐसे बहुत सारे देश हैं, देश है बोल रही हूँ, गैस हैं जो बहुत कम मात्रा में वायुमंडल में देखने को मिलते हैं, लेकिन रहते जरूर हैं। एक सवाल है, देखिए ऐसे सवाल बनता है आपका, ये प्रीवियस ईयर में पूछा गया क्वेश्चन है। क्या कुछ पूछा गया था, तो पृथ्वी के वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाली गैस कौन सी है? तो पृथ्वी के वायुमंडल में पाए जाने वाली गैस हमने देखा नाइट्रोजन है, कितना आपका 78, 78.8%, ठीक है, तो ये सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला गैस है। अगला है वायुमंडल की संरचना, कंपोजिशन ऑफ द एटमॉस्फेयर. अब हम एटमॉस्फेयर का कंपोजिशन कैसा है एक एक करके समझेंगे, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान देंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे झोप मंडल, जिसे हम क्या कहते हैं, ट्रोपोस्फियर कहते हैं। अगला है आपका समताप मंडल, जिसे हम स्ट्रेटोस्फियर कहते हैं। इसी मंडल में हमें ओजोन का क्या देखने को मिलता है, एक लेयर देखने को मिलता है। अगला है आपका मध्य मंडल, फिर आयन मंडल, और ये है आपका पांचवा बाह्य मंडल। तो एक एक करके समझने का प्रयास करेंगे। चलिए, पहला है आपका ट्रोपोस्फियर। ट्रोपोस्फियर जिसे हम कहते हैं झोप मंडल, ये सबसे निचली परत होती है, समझने का प्रयास करेंगे झोप मंडल के बारे में। अगर हम बात करें तो यह परत पृथ्वी के वायुमंडल की सबसे निचली परत है। सतह से इसकी ऊंचाई लगभग कितना किलोमीटर है? 18 किलोमीटर तक होती है। जबकि ध्रुवों पर इस परत की ऊंचाई 8 किलोमीटर और विषुवत रेखा पर 18 किलोमीटर होती है। अब देखिए सतह से इसकी ऊंचाई पूछा गया था एक बार आपका क्वेश्चन कि बताइए सतह से क्षोभ मंडल की ऊंचाई कितनी है, तो ध्यान रखेंगे कि सतह से क्षोभ मंडल की ऊंचाई आपका 18 किलोमीटर है, जबकि ध्रुवों पर इसके परत की ऊंचाई 8 किलोमीटर और विषुवत रेखा पर 18 किलोमीटर होती है। अगर हम बात करें जितनी भी गतिविधियां होती हैं वो सब, अगर आप मौसमी घटनाएं देख रहे हैं तो वो सभी घटनाएं किसमें होती हैं, तो ये सभी मौसमी घटनाएं आपकी धरती पर इसी परत पर होती है। जैसे कौन-कौन सी घटनाएं, तो आप देख सकते हैं बिजली का कड़कना, ठीक, बादल का बनना और आपका आंधी तूफान जो भी आता है, ये सभी इसमें देखने को हमें मिलता है। बिजली का कड़कना हो गया, आंधी तूफान, अब जितने भी घटनाएं देखते हैं ना वो सभी हमें इसी में देखने को मिलता है। इवन वर्षा का भी होना इसी में होता है, इंद्रधनुष का बनना, सब चीज किसमें होता है आपका, सभी इसी परत में देखने को मिलता है। तो ये किसकी बात हो गई, ये हो गई क्षोभ मंडल की। तो क्षोभ मंडल में हमने क्या समझा, तो क्षोभ मंडल में हमने देखा कि जितनी भी घटनाएं होती हैं वो किसमें होती है आपकी, जितनी भी मौसमी घटनाएं होती हैं वो ट्रोपोस्फेयर क्षोभ मंडल में होती है, जैसे बिजली का कड़कना, बादल का गरजना, बरसात होना, ठीक, और जो आंधी तूफान, जितनी भी घटनाएं देखने को मिलती है हमें इसी मंडल में देखने को मिलती है। यही कारण है कि हवाई जहाज वगैरह इसमें नहीं उड़ाया जाता। तो किसमें उड़ाया जाता है ये समझेंगे हम अगले मंडल में। तो अगला है आपका, एक चीज और ध्यान देंगे, इस मंडल में प्रति 165 मीटर की ऊंचाई पर 1 डिग्री सेल्सियस तापमान की गिरावट होती है। इस मंडल को संवहन मंडल या अधोमंडल के नाम से भी जाना जाता है। तो क्वेश्चन बनता है कि बताइए, एक बार क्वेश्चन पूछा गया था अधोमंडल के नाम से किस मंडल को जाना जाता है, तो अधोमंडल के नाम से आपके क्षोभ मंडल को जाना जाता है। तो क्षोभ मंडल की बातें मुझे लगता है आपके लिए काफी होंगी। एक बार फिर रिवीजन कर लेते हैं हमने क्या क्या देखा। तो हमने देखा कि आपका जो ट्रोपोस्फेयर है, जिसे हम क्षोभ मंडल कहते हैं, ये पृथ्वी के सबसे निचली परत है। पहला पॉइंट हो गया, ठीक, ये सबसे निचली परत है किसकी, आपकी पृथ्वी के वायुमंडल की। सतह से इसकी ऊंचाई की बात करें तो सतह से इसकी ऊंचाई 18 किलोमीटर है। अगर हम विषुवत रेखा पर बात करें तो विषुवत रेखा पर भी कितना है, 18 किलोमीटर है। याद रखेंगे सतह पर भी 18 किलोमीटर है और विषुवत रेखा पर भी इसकी ऊंचाई 18 किलोमीटर है। अगर ध्रुवों पर बात करें तो इसकी ऊंचाई केवल 8 किलोमीटर है। अगेन जितनी भी मौसमी घटनाएं होती हैं या गतिविधियां धरती पर हमें देती है, भूकंप, बादल का फटना, बिजली का कड़कना, ये सभी घटनाएं किसमें होती हैं, आपके ट्रोपोस्फेयर या क्षोभ मंडल में होती है। अब देखिए आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में नाम याद रखना है, क्योंकि एग्जाम में ना ट्रोपोस्फेयर को हिंदी में ही टाइप करके दे देता है, ट्रोपोस्फेयर, ये ट्रोपोस्फेयर हो जाएगा आपका, ट्रोपोस्फियर। तो कई बच्चे क्या होते हैं, पढ़ के जाते हैं झोप मंडल, ट्रोपोस्फियर इंग्लिश में पता नहीं होता तो कंफ्यूज होते होते हैं, बहुत कंफ्यूजन होता है बच्चों को। पांच लेयर जो आता है, तो ये सारी चीजें हम देख चुके हैं, आंधी तूफान हो गया, ये सारी घटनाएं आपके झोप मंडल में होती है। इवन आपका इंद्रधनुष जो बनता है ना, वो सभी मतलब हमने पढ़ा ना कि जितनी भी घटनाएं हमें धरती पर देखने को मिल रही, कोई भी घटना वो आप लोग देखते हैं ना, जो तूफान वगैरह आ रहा है, ठीक है, बाढ़ आ रही है, सभी घटनाएं किसमें देखने को मिलती है हमें, इसी परत में देखने को मिलती है। तो याद रखना है। चलिए ये भी हम देख चुके हैं कि हर एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर एक डिग्री सेल्सियस तापमान की गिरावट होती है। और इसका दूसरा नाम क्या है, झोप मंडल का दूसरा नाम है अधोमंडल या इसे हम कहते हैं संवहन मंडल। तो इस चीज को ध्यान रखिएगा। अगला है आपका स्ट्रेटोस्फीयर, जिसे हम क्या कहते हैं, समताप मंडल कहते हैं। अगर हम इसकी बात करें तो स्ट्रेटोस्फीयर में तापमान क्या रहता है, बराबर रहता है, बराबर मतलब समान रहता है। समताप मंडल की धरती से ऊंचाई लगभग, अब देखिए इतना में क्या हो गया आपका, अठारह किलोमीटर में क्या हो गया आपका, ये हो गया आपका झोप मंडल। फिर यहां से लेके यहां तक अठारह से आपका कितना, पचास किलोमीटर तक कौन सा होगा आपका, स्ट्रेटोस्फीयर होगा, जिसे हम समताप मंडल कहते हैं। नाम से ही स्पष्ट हो रहा है समताप मंडल, जहां पर तापमान क्या रहता है, समान रहता है, उसे हम कहते हैं समताप मंडल। तो इस मंडल में लगभग समान तापमान रहता है। समताप मंडल की धरती से ऊंचाई अठारह से पचास किलोमीटर होगी। तो ये क्या है आपका दूसरा परत है। पहला क्या हो गया, पहला हो गया आपका, पहला हो गया आपका झोप मंडल और दूसरा क्या हो गया आपका समताप मंडल। इस मंडल में मौसमी घटनाएं जैसे आंधी, तूफान, बिजली कड़कना, बाढ़, आंधी, ये सब घटनाएं नहीं होती है और बादलों का फटना बनना, ये सारी घटनाएं इस मंडल में नहीं होती है। इसी कारण क्या किया जाता है, यहाँ पास वायुयान, आप जितने भी हेलीकॉप्टर्स वगैरह देखते हैं ना, इसी मंडल में उड़ाया जाता है। क्यों? क्योंकि सीधी बात है, जब बिजली नहीं कड़केगा, कोई भी आ, कह सकते हैं वायुमंडलीय जो घटनाएं होती हैं वो सभी मौसमी घटनाएं नहीं होंगी, तो निश्चित रूप से वायुयान चलाने में समस्या नहीं होगी। और हाँ, झोप मंडल में क्यों नहीं उड़ाया जाता है? क्योंकि वहां पर मौसमी घटनाएं देखने को मिलती हैं। तापमान समान रहने व मौसमी घटनाओं से मुक्त होने के कारण यह वायुमंडल समताप मंडल में ही उड़ाए जाने के लिए आदर्श क्षेत्र माना जाता है। अगेन यहां से एक बार सवाल पूछा गया था कि वायुयान उड़ाने के लिए सबसे बेहतर वायुमंडल का कौन सा परत है, तो ध्यान रखेंगे वो है समताप मंडल या स्ट्रेटोस्फीयर। परंतु कभी-कभी इस मंडल में कभी-कभी अपवाद हर जगह है, जैसे हम पढ़ते हैं ना कि सभी धातुएं ठोस होती हैं, अपवाद पारा, तो हर जगह अपवाद देखने को मिलता है। तो कभी-कभी यहाँ पर बादलों का निर्माण होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, मुलाब मेघ कहते हैं। तो ये तो बहुत कहना चाहिए आपका जो पीएससी रैंक का जो एग्जाम होता है ना, उसमें बहुत ज्यादा डेप्थ में पूछा जाता है, पर क्यों हमको रिस्क लेना पड़ना है ताकि एग्जाम में आ जाए तो हम कर सके। ओजोन परत समताप मंडल में ही स्थित है। अब देखिए हमने पढ़ा था ओजोन परत, ओजोन परत किस मंडल में पाया जाता है, तो याद रखेंगे ओजोन परत समताप मंडल में पाया जाता है, जो कि सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर लेती है। इसीलिए जो स्किन का जो कैंसर का खतरा रहता है वो हमें नहीं होता है। आप लोग कल्पना कर सकते हैं कि अगर समताप मंडल नहीं होता तो क्या होता। इसकी मोटाई ध्रुवों पर सर्वाधिक पाई जाती है और कभी-कभी विषुवत रेखा पर इसका लोप हो जाता है। तो ये किसकी बात हो गई, ये हो गई आपके समताप मंडल की। तो हमने समताप समताप मंडल के बारे में समझा, जो क्या है आपके पृथ्वी के वायुमंडल की दूसरी परत है। चलिए आगे बढ़ने से पहले एक बार रिवीजन कर ले। हम लोगों ने सबसे पहले क्या देखा, झोप मंडल और दूसरा है आपका समताप मंडल। तो समताप मंडल तो दूसरी परत हो गई। अगर हम झोप मंडल की बात करें तो हमने समझा कि जितनी भी मौसमी घटनाएं होती हैं वो झोप मंडल में ही होती है। ये पृथ्वी की पहली परत है। आंधी, तूफान, वर्षा, ठीक है, ये सारी घटनाएं इसी में होती है। तो ये किसकी बातें हो गई, आपके झोप मंडल की हो गई। झोप मंडल में हमने और क्या देखा, इसमें मौसमी घटनाएं बहुत ज्यादा होती है और इसका तापमान जो होता है समान नहीं होता है, इसलिए वायुयान यहाँ पर नहीं उड़ाए जाते हैं। अगला है आपका समताप मंडल की। समताप मंडल की हम बात करें तो हमने देखा कि समताप मंडल में क्या होता है, तापमान समान होता है। यही कारण है कि यहाँ पर हवाई जहाज को उड़ाया जाता है। और हमने क्या समझा, और हमने ये समझा कि ध्रुवों पर इसकी जो ऊंचाई होती है, मोटाई होती है, वो क्या होती है, अधिक होती है। तो ये सारी बातें किसकी हो गई, आपके समताप मंडल की हो गई। तो ध्यान रखेंगे। और आ, हमने एक और देखा था झोप मंडल का दूसरा नाम। तो ये जो दोनों है ना फैक्ट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो हमने दोनों मंडल को समझा। अब हम तीसरा मंडल देखेंगे, तीसरे मंडल की भूमिका देखेंगे। अगर हम बात करें इसकी भी समताप मंडल, तो ओजोन परत किसमें पाया जाता है, तो ओजोन परत आपके समताप मंडल में ही पाया जाता है। और ओजोन परत क्या करता है, सूर्य से आने वाली हानिकारक जो पराबैंगनी किरण होती है उससे हमारे त्वचा के कैंसर की रक्षा करती है। आगे बढ़ेंगे, तीसरा मंडल देखेंगे हम। चलिए, तो ये है आपका मेसोस्फीयर, जिसे हम क्या कहते हैं, जिसे हम मध्य मंडल कहते हैं। तो ये मध्य मंडल है वो क्या है, हमारे पृथ्वी के वायुमंडल है उसका तीसरा परत है। क्या है इसकी भूमिका समझेंगे। मध्य मंडल वायुमंडल की तीसरी परत है तथा ये वायुमंडल के बीच में स्थित है। यही कारण है कि इसे हम मध्य मंडल कहते हैं। अगर इसके विस्तार की बात करें तो ये 50 से 80 किलोमीटर तक था, लेकिन जो आपका इसके पहले समताप मंडल था वो 18 से 50 था और ये कितना है आपके 50 से 80 किलोमीटर में है। और पहला वाला कितना था, तल से, सतह से आपके 18 किलोमीटर तक था। तो ये तीनों को याद रखेंगे, ये तीनों हो गया।
अगला है आपका अंतरिक्ष से आने वाली उल्का पिंड मध्य मंडल पर आकर ही समाप्त हो जाती है। अगर कोई उल्का पिंड आ रहा है तो वो क्या होगा, आपके मध्य मंडल में ही आकर समाप्त हो जाएगा। तो ये किसकी बातें हुई, आपके मध्य मंडल की बात हुई। इस मंडल में तापमान ऊंचाई के साथ घटता जाता है तथा लगभग 100 डिग्री सेंटीग्रेड तक पहुंच जाता है, जो कि वायुमंडल का सबसे न्यूनतम तापमान है। अब देखिए, हमने मध्यमंडल को तो समझ लिया। मध्यमंडल में क्या होता है, तो मध्यमंडल में मेनली हमने ये देखा कि कोई भी उल्का पिंड अगर आकर गिरता है तो वो मध्यमंडल पे ही समाप्त हो जाता है। तो ये रही किसकी बातें, ये रही हमारे मध्यमंडल की बातें। चलिए अब अगला मंडल हम देखेंगे। अगला मंडल है आपका आइनोस्फीयर। अगर हम बात करें आइनोस्फीयर की तो इसे हम आयन मंडल कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर हमें आयंस देखने को मिलते हैं। क्या होता है आयंस, तो हम देख जानते हैं, हम पढ़ते हैं कि इसमें आयन जो होता है जिसमें हमें ऋणावेश और धनावेश देखने को मिलता है और इसी कारण ये आयन होता है। अगर आयन की हम बात करें, आयन मंडल की बात करें, तो ये मध्य मंडल के ऊपर 80 किलोमीटर से 400 किलोमीटर के बीच स्थित होता है। कौन? आपका आयन मंडल। वायुमंडल की यही परत रेडियो तरंगों को क्या करती है, परिवर्तित करती है। ऐसा कौन सा मंडल है जो आपकी तरंगों को, जो रेडियो तरंग आते हैं उन्हें परिवर्तित करती है, तो वो आपका कौन सा है, तो वो आपका आयनोस्फीयर या हम कह सकते हैं आयनो, आयन मंडल है। संचार उपग्रह, आपका जो कम्युनिकेशन सैटेलाइट होता है ना, ये इसी मंडल में स्थापित किए जाते हैं। सबसे पहले हमने क्या देखा, सबसे पहले हमने समझा कि जो आपके क्षोभ मंडल है वो सबसे पहले मंडल है। जितनी भी मौसमी घटनाएं होती हैं वो क्षोभ मंडल में ही होती हैं। क्षोभ मंडल का हमने दूसरा नाम भी देखा और इसकी ऊंचाई को भी समझा। फिर हमने समताप मंडल को समझा। समताप मंडल जिसका नाम से स्पष्ट हो रहा है, जहां पर तापमान समान हो। फिर हमने क्या समझा, फिर हमने मध्य मंडल समझा, क्योंकि ये मध्य में स्थित है इसलिए हम इसे मध्य मंडल कहते हैं। फिर हमने देखा आयन मंडल। आयन मंडल के बारे में हमने समझा कि आयन मंडल जितने भी आपके सैटेलाइट होते हैं जो कम्युनिकेशन के लिए होते हैं वो आपके आयन मंडल में स्थापित किए जाते हैं। इसके पहले मध्य मंडल में हमने समझा था कि जो भी आपके उल्कापिंड होते हैं अगर वो पृथ्वी पर गिरते हैं तो वो जाके मध्य मंडल में ही समाप्त हो जाते हैं। तो ये पृथ्वी में जो पृथ्वी के वायुमंडल है उसमें पाए जाने वाली चार परतों के नाम थे और यहाँ से एग्जाम में देखने को मिलता है सवाल। चलिए आगे देखेंगे आयन मंडल के बारे में और भी इंफॉर्मेशन है उसे हम समझने का प्रयास करेंगे। चलिए और क्या बातें हैं इसे भी हम देखते चलेंगे। इस मंडल में ऊंचाई के साथ तापमान में तेजी से क्या होता है, वृद्धि होती है। जैसे जैसे आपका ऊंचाई बढ़ेगा वैसे वैसे आपका क्या होगा, टेम्परेचर, टेम्परेचर इंक्रीज होगा, ठीक है, बढ़ते जाएगा।
इसमें विद्युत आवेशित कणों की अधिकता होती है, इसीलिए इसे हम आयन मंडल कहते हैं। सीधी बात है, आयन ज्यादा होते हैं इसलिए हम इसे आयन मंडल कहते हैं। आयन की अधिकता के कारण इस मंडल को आयन मंडल कहा जाता है। और याद रखेंगे ये चौथी परत है, ये चौथा मंडल है। इन कणों का कार्य रेडियो तरंगों को भूमि पर परावर्तित करना है और बिना किसी माध्यम के संचार को संभव बनाना है। तभी तो कोई माध्यम हमें नहीं मिलता, तभी संचार संभव हो पा रहा है। वो किसके कारण संभव हो पा रहा है? तो आयन मंडल के कारण संभव हो पा रहा है। तो इन सब चीजों को ध्यान रखेंगे कि अगर ये नहीं होते तो हमारा इस पर कितना बुरा प्रभाव पड़ता। हम इतना तो समझ रहे हैं कि पढ़ते पढ़ते हमें चीजें क्लियर हो रही है कि ये सब चीजों से ना हम जुड़े हुए हैं। अगर इनमें से कोई एक चीज भी गायब हो जाए तो हम बहुत ज्यादा आ, कह सकते हैं मुसीबत में पड़ सकते हैं और बहुत सारी दिक्कतों का हमें सामना करना पड़ सकता है। तो अगर हम बात करें, ये पांचवा है आपका अंतिम परत या मंडल, जिसे हम कहते हैं एक्सोस्फीयर, जिसे हम बाह्य मंडल कहते हैं। ये सबसे ऊपरी परत होती है और वायुमंडल की कोई ऊपरी सीमा निर्धारित नहीं है। सबकी सीमा को हमने देखा, सबकी ऊंचाई को समझा। लेकिन अगर हम बाह्य मंडल की बात करें तो बाह्य मंडल की कोई ऊंचाई की सीमा नहीं बताई गई है कि बाह्य मंडल कब तक है। मतलब आप जितना भी ऊपर जाते जा रहे हैं वो सभी क्या है, आपका बाह्य मंडल का ही एक हिस्सा है। इस मंडल में हाइड्रोजन और हीलियम गैसों की अधिकता पाई जाती है। ऐसा कौन सा मंडल है जिसमें हाइड्रोजन और हीलियम गैस की अधिकता सबसे अधिक होती है? तो ध्यान रखेंगे कि आपका जो वायुमंडल है उसमें हाइड्रोजन और हीलियम की मात्रा सबसे अधिक होती है। अब देखिए, हमने पांच मंडल पढ़ा ना, पांचों मंडल की अपनी अपनी विशेषताओं को हमने समझा। जैसे झोंप मंडल, जितनी भी मौसमी घटनाएं होती है इसी में होती है। समताप मंडल, ओजोन परत इसमें दिखता है। दूसरा कि जितने भी आप वायुयान देखते हैं वो इसी मंडल में उड़ाए जाते हैं। फिर हमने मध्य मंडल को समझा। मध्य मंडल में क्या होता है कि कोई भी उल्का पिंड आता है वो यहीं पर आके समाप्त हो जाता है। फिर हमने चौथा हमने क्या समझा, चौथा हमने आयन मंडल को देखा। अगर बिना किसी माध्यम के संचार संभव हो पा रहा है तो किसके कारण हो रहा है, आयन मंडल के कारण ही हो रहा है। और आयंस अधिक होने के कारण ही इसे हम क्या कहते हैं, आयन मंडल कहते हैं। फिर आपका ये है बाह्य मंडल, जिसमें आपका हीलियम और हाइड्रोजन सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है। तो अगर हम केवल एक एक गुण लेना तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ये सभी मंडल को पढ़ना आवश्यक है। नोट्स भी बनाते चलेंगे, एकदम पता ही नहीं चलेगा आप लोगों को कब याद हो जाएगा। चलिए, इस मंडल की ऊपरी सीमा सुनिश्चित नहीं है। इस मंडल पर अरोरा बोरेलियस, ध्रुवीय ज्योति, उत्तर ध्रुवीय ज्योति या दक्षिण ध्रुवीय ज्योति कहा जाता है। मतलब यहाँ पर ये जो घटनाएं होती है ना, उनको इतने सारे नामों से जाना जाता है। अब ये होता क्या है तो देखिए, इस अद्भुत प्राकृतिक नजारे को विश्व के अजूबों में गिना जाता है। ध्रुवों के पास ही इनकी स्थानीय उत्पत्ति की वजह से इन्हें ध्रुवीय ज्योति कहते हैं। जो ध्रुव होते हैं उन्हीं के पास इनकी ज्योति दिखाई देती है। मैं आपको अभी इमेज के थ्रू या वीडियो के थ्रू दिखाऊंगी। या दक्षिण ध्रुवीय ज्योति कहा जाता है। उत्तरी अक्षांशों की ध्रुवीय ज्योति को सुमेरु ज्योति कहा जाता है।
तो जो अगर उत्तरी अक्षांश में जो घटना होती है उसे हम सुमेरी, अ, सुमेरु ज्योति कहते हैं या उत्तर ध्रुवीय ज्योति के नाम से जानते हैं। तो ये जो है ना आपके अभी तक यहाँ से डायरेक्ट सवाल नहीं बना है, लेकिन हाँ पीएससी में अक्सर पूछा जाता है। चलिए क्या होता है आपका जो हमने पढ़ा, क्या आपका अरोरा बोरियलिस या बोरे, बोरेलिस भी कहते हैं या ध्रुवी ज्योति भी कहते हैं। क्यों कहते हैं ये हमने देखा, क्योंकि ध्रुवों के पास जो हमें रोशनी दिखाई देती है इसी कारण हम इसे ये ध्रुवी ज्योति कहते हैं। नाम से स्पष्ट हो रहा है ध्रुव के पास जो ज्योति हरे रंग की हल्की हल्की दिखाई देती है। मैं आप लोगों को दिखाती हूँ इसको एक वीडियो के माध्यम से। अब आप देख सकते हैं यही है आपका वो अरोरा बोरेलियस या ध्रुवी ज्योति, जो हल्का हल्का आपको ग्रीन कलर दिखाई दे रहा है ना, इसी को हम, इसी घटना को हम कहते हैं। यहाँ पर हमने देखा कि ध्रुवों के पास जो रोशनी दिखाई देती है इसी कारण हम इसे ध्रुवी ज्योति कहते हैं। तो इस चीज को ध्यान रखेंगे। तो ये हो गया आपका एक वीडियो ध्रुवी ज्योति की घटना को समझने के लिए। तो अभी तक तो एग्जाम में नहीं पूछा गया है, लेकिन पूछा जा सकता है। कुछ क्वेश्चन है, देखते चलेंगे। अधिकतर मौसम की घटनाएं वायुमंडल के किस परत में घटती है? अब देखिए सवाल बन रहा है ना, अब आप लोग बताएंगे कि बताइए क्या आयन मंडल में घटती है? नहीं। क्या वायुमंडल में घटती है? नहीं। क्या झोप मंडल में घटती है? बताइए। या समताप मंडल में घटती है? तो हमने पढ़ा है कि जितनी भी मौसमी घटनाएं हैं वो आपके झोप मंडल में घटती है। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर आपका हो जाएगा ये झोप मंडल। तो ऐसे ही समझते चलेंगे, ज्यादा टेंशन नहीं लेना है। आपका जो एग्जाम होने वाला है उसमें लगभग ऐसे ही सवाल पूछे जाते हैं। होता क्या है कि हम ना टॉपिक जब पढ़ते नहीं है तो वो हमें बहुत टफ लगता है, लेकिन अब एग्जामिनर ना इस वायुमंडल से कैसे भी सवाल को घुमा फिरा कर देगा, आप कवर कर लेंगे। आपसे पूछे कि ध्रुवी जो आप लोग पढ़े रोशनी, वो घटना कहाँ होती है? तो बाह्य मंडल में होती है। और वायुयान कहाँ उड़ाए जाते हैं? तो आप इजिली बता सकते हैं समताप मंडल में होती है। और आपका जो बिना माध्यम का जो संचार संभव होता है वो किसके कारण होता है? आयन मंडल के कारण होता है। तो कैसे भी एग्जामिनर सवाल बनाएगा आप कर लेंगे। आकाश में तारे क्यों टिमटिमाते हैं? तो वायुमंडल की जो विभिन्न परतें होती है ना, उनके अपवर्तन के कारण ही आकाश में तारे टिमटिमाते हुए दिखाई देते हैं। तो याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। आप लोगों का लगभग ये पांचों मंडल हो गया है। अगला है आपका आयन, आयन बोल रही हूँ, ओजोन मंडल, ठीक है। आ, वैसे तो मैं आप लोगों को एग्जाम में कराऊंगी ही, एग्जाम के लिए मैं आप लोगों को अलग से ओजोन का एक टॉपिक कराऊंगी ही, लेकिन थोड़ा सा हम देख सकते हैं ओजोन परत का। तो समताप मंडल के ऊपर एक परत पाया जाता है जिसे हम ओजोन परत कहते हैं। इसकी ऊंचाई 32 से 60 होती है। दूसरी बात कि इस मंडल में ओजोन गैस की परत क्या करती है? पराबैंगनी विकिरण को अवशोषित करती है। अच्छा, आप लोगों ने देखा होगा 1980 के दशक में आपके अंटार्कटिका में क्या देखा गया है ओजोन के परत में एक हल्का सा छिद्र देखा गया था, ठीक है, कब? 1980 के दशक में जो देखा गया था, लेकिन अभी पता चल रहा है कि शायद वो उसको कवर कर लिया गया है। मैंने ऐसा न्यूज में हल्का देखा था, एकदम ये नहीं कह सकती कि ये ऑथेंटिक डाटा है या ऑफिशियल है, तो ये देखना पड़ेगा। बाकी इसमें ऊंचाई के साथ बढ़ने के साथ साथ तापमान भी बढ़ता है, तो ये सारी चीजों को हमने समझा। तो ये क्या हो गया, आपकी वायुमंडल की कुछ बातें हो गई। आज हमने वायुमंडल को समझा, कल की कक्षा में हम अगला टॉपिक को समझेंगे जो आपके एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण रहेगा। हम एग्जाम में उन्हीं टॉपिक को टारगेट करेंगे जो एग्जाम में पूछेगा। अगर हमें लगता है कि ऐसा नहीं कि जो एग्जाम में आने की जिसकी हंड्रेड परसेंट कह सकते हैं हम लोग संभावना हो उसको पढ़ेंगे, ऐसा नहीं है। अगर एक परसेंट भी हमें लगता है कि वो एग्जाम में पूछ सकता है तो उसे भी हम कवर करते चलेंगे। तो नोट्स बनाते चले और पढ़ते चले। कल मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए कंपटीशन Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।